कौटिल्य के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा मानव को एक सुयोग्य नागरिक बनाना सिखाती है तथा उसका व्यक्तिगत विकास करती है। हेंडरसन के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, यदि शिक्षा केवल सामाजिक विरासत को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित करती है तो वो केवल अतीत की पुनरावृत्ति करती है। शिक्षा केवल बच्चों की अभिवृद्धि और विकास की प्रक्रिया अर्थात एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सामाजिक वातावरण के रूप में सामाजिक विरासत को उत्तम और बुद्धिमान पुरुषों एवं स्त्रियों के विकास के लिए प्रयोग किया जा सके। यह शिक्षा की वही प्रक्रिया है जिसका समर्थन दार्शनिकों और शिक्षा सुधारकों ने किया है। यही शिक्षा की सत्य धारणा है। वॉशिंग के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा चैतन्य रूप में एक नियंत्रित प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन किए जाते हैं तथा व्यक्ति के द्वारा समाज में। हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। प्रिंसटन रिव्यू के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा सीखना नहीं है बल्कि मस्तिष्क की शक्तियों का अभ्यास तथा विकास है और यह ज्ञान के केंद्र एवं जीवन के संघर्षों के माध्यम से प्राप्त होती है। सुकरात के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा का तात्पर्य संसार के उन सर्वमान्य विचारों को प्रकट करने से जो व्यक्ति विशेष के मस्तिष्क में निहित है। प्लेटो के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा से मेरा तात्पर्य उस प्रशिक्षण से है जो अच्छी आदतों द्वारा बच्चों में अच्छी नैतिकता का विकास करे। अरस्तु के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा व्यक्ति की शक्ति का और विशेष रूप से मानसिक शक्ति का विकास करती है जिससे वो परम सत्य शिव और सुंदर के चिंतन का आनंद उठा सके। जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा व्यक्ति की उम्र योग्यताओं के विकास का नाम है जो उसे उसके वातावरण पर नियंत्रण रखना सिखाती है और उसकी संभावनाओं को पूर्ण करती है। अरविंद घोष के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा मानव में पूर्ण रूप से शारीरिक, बौद्धिक एवं आध्यात्मिक बल की सर्वांगीण उन्नति से है। स्पेंसर के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा में आदतें, स्मरण, आदर्श, स्वरूप, शारीरिक तथा मानसिक कौशल, बौद्धिकता और रुचि, नैतिक विचार और ज्ञान ही नहीं विधियां भी सम्मिलित हैं। गांधी जी के अनुसार शिक्षा की परिभाषा, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक और मनुष्य के सर्वांगीण विकास शरीर, मस्तिष्क और आत्मा से है। साथियों, अगर शिक्षा की परिभाषा आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।